हेलो दोस्तों, study glows में आपका स्वागत है। तो आज wildlife sanctuaries की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए हम पार्ट थ्री लेके आ गए हैं इसका, और इसमें हम चार wildlife sanctuaries जो है वो अपनी डिस्कस करेंगे। तो चलिए lecture स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है असोला भट्टी wildlife sanctuary. ठीक है, देखिए असोला भट्टी wildlife sanctuary जो है वो दिल्ली हरियाणा सीमा पर अरावली पहाड़ी श्रृंखला के दक्षिणी दिल्ली रिज पर बत्तीस पॉइंट इकहत्तर किलोमीटर क्षेत्र को कवर करते हुए दक्षिणी दिल्ली के साथ ही फरीदापुर, फरीदाबाद और हरियाणा स्टेट के गुरुग्राम जिलों में स्थित है। ठीक है, तो ये हमने देखा असोला भट्टी wildlife sanctuary. इसकी लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप लोकेशन जो है इसकी देख लेना एक बार। उसके बाद देखिए रिज का जैव विविधता महत्व भारत गंगा के मैदानी इलाकों के साथ इसके विलय में निहित है, क्योंकि यह उत्तरी अरावली तेंदुए वन्यजीव गलियारे का एक हिस्सा है जो एक महत्वपूर्ण वन्यजीव गलियारा है, जो कि राजस्थान के सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान से शुरू होता है, नूह फरीदाबाद और गुरुग्राम जिलों से होकर गुजरता है, हरियाणा और दिल्ली रिज पर समाप्त होता है। ठीक है, अब इसका मैप देख लीजिए। देखिए ये असाला, असोला भट्टी wildlife sanctuary है। ठीक है, ये असोला भट्टी wildlife sanctuary है। अब आगे बढ़ते हैं। हिस्टोरिकल प्लेसेस जो हैं इस सेंचुरी के अराउंड, ये आपको देखने मिलेगा सूरजकुंड और आनंदपुर डैम। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ये दोनों अपने नोटबुक में कवर कर लेना। वैसे मैं pdf तो प्रोवाइड करा ही दूंगा। दोनों हरियाणा में है। तुगलकाबाद फोर्ट और आदिलाबाद ड्यून्स दोनों दिल्ली में है। छतरपुर टेम्पल जो कि दिल्ली में है। ठीक, अब wildlife में और उसके आसपास खुली मैदानों की खदानों में कई दर्जन झीलें बनी हैं। यह फरीदाबाद के पाली, धुज, कोट गांव और पवित्र मंगरपानी में मौसमी झरनों के लिए सन्निहित है। तो ये देखिए सूरजकुंड और आनंदपुर डैम जो है ये याद रखना, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। अब देखिए यहाँ पे इंडियन लेपर्ड आपको देखने को मिलेंगे। इंडेंजर्ड स्पीशीज इसमें आपको red headed vulture, Egyptian vulture देखने को मिलेगी। नियर थ्रेटन्ड स्पीशीज आपको यहाँ पे painted stork, white faced ibis और यूरोपियन रोलर ये आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। बर्ड्स आपको ब्लैक फ्रैंकोलिन, ठीक है, ब्लैक फ्रैंकोलिन और ग्रे हेडेड फिश ईगल, ये सब आपको यहाँ पे बर्ड्स देखने को मिलेंगी। अब हम देखेंगे कावेरी wildlife sanctuary. देखिए ये पहले इसका मैप देखिए, ये कावेरी wildlife sanctuary जो है ये कर्नाटक में लोकेटेड है। कर्नाटक के मंड्या, चामराजनगर और रामनगर को कवर करता है। ये कावेरी wildlife sanctuary थोड़ा धुंधला है यार मैप, अब यही मुझे मिला, ठीक है, बहुत खोजने के बाद मुझे यही कावेरी का मैप देखने को, कावेरी wildlife sanctuary का मैप मिला। ठीक है, तो ये है कावेरी आपका कर्नाटक में है और ये प्रोटेक्टेड एरिया है। ठीक है, ये प्रोटेक्टेड एरिया है तो इंपॉर्टेंट है ये। तो देखिए मैंने बताया था ना, मंड्या, चामराजनगर और रामनगर डिस्ट्रिक्ट को कवर करता है, कर्नाटक में है ये सब। ठीक है, और कावेरी नदी जो है वो अपने बीच से होकर गुजरती है। अब देखिए एरिया, एरिया जो है इसका पाँच सौ दस पॉइंट बावन किलोमीटर में फैला हुआ है और इसको स्टैब्लिश किया था कावेरी wildlife sanctuary के तौर पे चौदह जनवरी उन्नीस सौ सतासी में, जो डब्ल्यू पी एक्ट 1972 है उसके सेक्शन 18 के अंडर, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव यही था कि प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना, कंजर्वेशन और डेवलपमेंट करना है wildlife sanctuary का। तो उन्हें मैप देख चुके हैं इसका। अब देखिए इंपॉर्टेंट प्लेसेस देखिए इसमें। देखिए अभ्यारण्य के माध्यम से बहने वाली नदी के किनारे के महत्वपूर्ण स्थान जो अपने वनों के मध्य और पूर्वी भागों को कवर करते हैं वो है होगनकोल फॉल्स, मेकेदातु और संगम। अभ्यारण्य के भीतर एक महत्वपूर्ण धार्मिक केंद्र मुधाती अंजनेय मंदिर भी है, ठीक है। तो ये हमने देखा आपका कावेरी wildlife sanctuary. अब इसका फ्लोरा फौना देखते हैं। यहाँ पे आपको सेंचुरी में टर्मिनेलिया अर्जुन और जम्बुल देखने को मिलेगा। अदर ट्री स्पीशीज भी आपको इस सेंचुरी में देखने को मिलेगी, जैसे Albizia amara, Feronia Tamarindus indica, Mangifera indica, Hardwickia binata, Acacia armata, और भी आपको यहाँ पे ट्री स्पीशीज देखने को मिलेंगी, ठीक है। और जानवर देखिए, टाइगर्स, लेपर्ड, एलिफेंट, dhole, spotted deer, wild boar, sambar, barking deer, horned antelope, chevrotain, common langur, Malabar giant squirrel, grizzled giant squirrel, ये सब आपको यहाँ पे जानवर देखने को मिलेंगे। अब दिबांग wildlife sanctuary देखिए, दिबांग wildlife sanctuary जो है ये अरुणाचल प्रदेश में है। अरुणाचल प्रदेश में आठ wildlife sanctuaries है, जिसमें से ये एक है, ठीक है। और ये अपर दिबांग वैली डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है अरुणाचल प्रदेश की, और कवर करता है चार हजार एक सौ उनचास किलोमीटर तक का एरिया ये कवर करता है। यहाँ पे आपको wildlife बहुत देखने को मिलेगा। अब देखिए मैमल्स देखिए यहाँ पे mishmi takin, red goral, musk deer, red panda, Asiatic black bear, occasional tiger भी, टाइगर भी कभी कभी आपको देखने को मिल जाएंगे, और गोंगशम मुंजैक, ये सब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। बर्ड्स देखिए यहाँ पे, बर्ड्स आपको स्केलेटर्स, मोनल, ब्लिट्स, ट्रैगोपैन, ये सब आपको बर्ड्स देखने को मिलेंगी। फ्लाइंग स्क्वायरल ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये हमने एनिमल्स देखे आपके। तो ये हमने देखा दिबांग wildlife sanctuary. अब हम देखेंगे Gautam Buddha wildlife sanctuary. पहले इसका मैप देखिए। देखिए Gautam Buddha wildlife sanctuary जो है सबसे पहले ये दो स्टेट्स को कवर करता है। एक तो आपकी बिहार में गया है, एक गया डिस्ट्रिक्ट को कवर करता है, ये देखिए गया है, ठीक है, ये बिहार में लोकेटेड है गया। एक गया को कवर करता है, दूसरा झारखंड को कवर करता है। ये झारखंड का मैप है, ये देखिए झारखंड में कोडरमा है, उसको ये कवर करता है, ठीक है। तो बिहार में गया को और झारखंड में कोडरमा को ये wildlife sanctuary है, ठीक है। इसको स्टैब्लिश किया था 1976 में और 259 किलोमीटर में फैला हुआ है ये wildlife sanctuary. Flora fauna देखते हैं। यहाँ पे आपको मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट, छोटा Nagpur dry deciduous forest, और प्लांट कम्युनिटीज आपको यहाँ पे dry and moist sal forest, ravine thorn forest और ट्रॉपिकल ड्राई रिवराइन फॉरेस्ट देखने को मिल जाएंगे। एनिमल्स देखिए, tigers, leopards, wolves, sloth bear, chitals, chinkaras और भी बहुत सारी बर्ड्स की स्पीशीज भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। तो ये दोस्तों हमने चार wildlife sanctuary और देख ली अपनी। अब आगे आने वाले समय पे हम बहुत जल्दी से जल्द से जल्द ये सीरीज कवर कर लेंगे। पांच अप्रैल से पहले पहले ये सीरीज आपकी कवर करवा दूंगा ताकि, ताकि आपको सफिशिएंट टाइम मिले रिवाइज करने के लिए, और pdf भी आपको कंबाइन करके प्रोवाइड करवा दूंगा। तो यही lecture था wildlife sanctuary से रिलेटेड। अगले lecture से बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।